अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम आठवीं जमात का डे टेन का निसाब पढ़ने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है ज़ाविया। तो ज़ाविया किसे कहते हैं, इसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। यहाँ पर एक शक्ल नज़र आ रही है, इसको देखकर आप बता सकते हैं कि ये शक्ल जो है तो ये ज़ाविये की शक्ल है। अब ज़ाविये की शक्ल में या फिर ज़ाविये के अंदर अरकान क्या-क्या होते हैं और ज़ाविये का नाम किस तरह से रखा जाता है, इसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। तो ज़ाविया जो है तो ये तीन नुक्तों से बनता है। इसमें दो ख़त होते हैं या फिर दो ज़िले होते हैं। जिस तरह यहाँ पर शक्ल में तीन नुक्ते हैं, नुक्ता ए, नुक्ता बी और नुक्ता सी, इन तीनों को मिलाकर ज़ाविया बना है। ए बी और बी सी ये उस ज़ाविये के ज़िले हैं और नुक्ता बी जो है तो इसमें कॉमन है या फिर मुश्तरक है, यानी एक जैसा है। और जो मुश्तरक नुक्ता होता है उसको ज़ाविये का रास या रासी नुक्ता कहते हैं। तो इस तरह से ज़ाविये के अरकान होते हैं और इस तरह से ज़ाविये का नाम रखा जाता है। इसे आप ज़ाविया ए बी सी या ज़ाविया सी बे सी बी ए पढ़ सकते हो। तो दो तीन बातें हैं वो याद रखना है कि ज़ाविया जो है वो तीन नुक्तों से मिलकर बनता है, इसमें दो ज़िले होते हैं और जो नुक्ता मुश्तरक यानी एक जैसा होता है उसे रासी नुक्ता या फिर ज़ाविये का रास कहते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे ज़ाविये का अंदरूनी और बैरूनी हिस्सा के बारे में। तो यहाँ पर एक शक्ल है, इस शक्ल के अंदर नुक्ता एल, नुक्ता पी, नुक्ता आर ये ज़ाविया एक्स वाई जेड का अंदरूनी हिस्सा है। मतलब ज़ाविये के अंदर ये नुकात मौजूद है, इसलिए इन्हें ज़ाविये का अंदरूनी हिस्सा कहते हैं। इसी तरह नुक्ता एम, नुक्ता सी और नुक्ता वी ये जो है तो दायरा, माफ़ कीजिएगा, ज़ाविया एक्स वाई जेड का बैरूनी हिस्सा है, यानी ये ज़ाविये के बाहर मौजूद है, इसलिए इसे बैरूनी हिस्सा कहते हैं।
तो जो ज़ाविये के अंदर जो नुकात होंगे वो ज़ाविये का अंदरूनी हिस्सा रहेगा, जो ज़ाविये के बाहर नुकात रहेंगे वो ज़ाविये का बैरूनी हिस्सा रहेगा। इसी तरह एक शक्ल यहाँ पर दी हुई है, इसको देखकर आपको ज़ाविये के अंदरूनी और बैरूनी नुकात कौन कौन से हैं और तीसरी बात ज़ाविये के ज़िलों पर यानी ख़त पर मौजूद नुकात कौन कौन से हैं वो आपको लिखना है। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।